बात उन दिनों की है जब हम अपने घर में नए नए शिफ्ट हुए थे। हमारे घर के बगल में एक पति पत्नी रहते थे। उनके दो बच्चे थे जो अभी काफ़ी छोटे थे। हम लोगों शिफ्ट होने के बाद उनके मेल जोल बढ़ा। हमने उन्हें भैया भाभी कहना शुरू किया क्योंकि कुछ ही साल पहले उनकी शादी हुई थी। भाभी दिखने में ही बड़ी ही कातिलाना निगाहों से की थी। भाई साहब तो सुबह अपने काम पर चले जाते और भाभी घर पर ही अपने बच्चों की परवरिश करती थी। भाभी दिखने में अति सुंदर, उनका गोरा रंग और बदन, पतली कमर, मदमस्त करने वाली बड़ी बड़ी आंखें किसी को भी अपना दीवाना बना सकती थी।
मैं भी
उस समय अट्ठाईस उनतीस साल का होगा। पड़ोसन भाभी का हमारे घर पर आना जाना शुरू हो गया था। मैं उनके बच्चों को अच्छे से ट्रीट करता था। मुझे जब भी टाइम मिलता था मैं उनके बच्चों के साथ लग जाता था ताकि मैं भाभी के और भी करीब आ सकूं। उन्हें आए चार से पाँच महीने बीत गए थे। अब हमारे बीच थोड़ा बहुत अपनापन सा होने लगा था और हम लोगों का एक दूसरे के घर आना जाना, एक दूसरे के घर खाना चेंज करना एक नॉर्मल सी बात हो गई थी। हम दोनों की पड़ोसन भाभी से एक अच्छी ट्यूनिंग बैठ गई थी। कभी कभी हम एक दूसरे को नॉनवेज जोक भी सुना देते थे। आए दिन भैया और भाभी में झगड़े होते रहते थे। यह देखकर मुझे बहुत दुख होता था कि भाभी हमेशा दुखी और परेशान रहती हैं। उनकी आपस में बिल्कुल भी नहीं बनती थी क्योंकि भैया शराब पीकर भाभी के पास मारपीट करते थे और मुझे यह सब बर्दाश्त नहीं होता था। पर मैं करता भी तो क्या, एक पति पत्नी के बीच में कैसे कुछ कर सकता था। एक बार जब मैं उनके बच्चों के साथ खेल रहा था, उस दिन भाभी घर पर अकेली ही थी और बस बच्चों थे। भाभी काली साड़ी में अपने आंगन में बैठी हुई थी। उस दिन भाभी गजब की लग रही थी। मैं भी उनके आंगन में उनके पास चला गया। मैंने भाभी से पूछने की कोशिश की कि आपसे और भैया के बीच रोज़ रोज़ झगड़ा क्यों होता है, तो उन्होंने बताया कि हमारे बीच पहले ऐसा नहीं था, वह मुझसे बहुत प्यार करते थे, लेकिन शादी के दो साल बाद उन्हें बॉस की बेटी से प्यार हो गया और वो मेरे पति को अपने बस में पूरी तरह से कर लिया। तब से वो मेरे साथ ऐसा करते हैं। मैं भी अपने बच्चों के लिए सब कुछ सह रही हूँ। यह सोचकर कि अपने दोनों बच्चों को लेकर कहाँ जाऊंगी। इसी चीज़ का फ़ायदा उठाकर मेरे पति मेरे साथ अत्याचार करते हैं। एक बार को तो मेरे दिल में आया कि कह दूं कि भाभी जी आप अकेली नहीं हैं, मैं आपके साथ हूँ, लेकिन फिर चुप रह गया। और मैंने मन ही मन सोचने लगा कि कोई इतना निर्दयी कैसे हो सकता है जो अपनी इतनी खूबसूरत बीवी को छोड़कर किसी और के पास चला गया। एक बार मैं घर पर अकेला था और भाभी के बेटे को बहुत तेज़ बुखार था। उस दिन भाभी रोते हुए मेरे घर आई और अपने बेटे के बारे में बताया। हमने डॉक्टर को बुलाया तो उसने कहा कि घबराने की कोई बात नहीं, एक दो घंटे में बुखार उतर जाएगा। भाभी अपने बेटे को मेरे बिस्तर पर लेटा दिया। जैसे ही भाभी नीचे की झुकी तो उनका साड़ी का पल्लू नीचे गिर गया। भाभी ने जैसे ही मेरी तरफ देखा तो मैंने अपनी नज़रें फेर ली, पर उन्हें पता चल गया कि मैं उन्हें देख रहा था और वह शर्मा गईं और धीरे से बोली, क्या हुआ देवर जी, क्या देख रहे हो? मैंने अपने मन ही मन में कहा, क्या मस्त माल है यार, लेकिन यह अल्फाज भाभी ने सुन लिए थे और बोली, अच्छा अगर यह सब चाहिए तो पास आना पड़ता है। हम फिर चुपचाप बैठ गए। एक दो घंटे बाद उनके बच्चे का भी बुखार बिल्कुल ठीक हो गया था और वह अपने दोस्तों के साथ बाहर आंगन में खेलने चला गया था। लेकिन मैं और भाभी वहीं बैठे हुए थे और हम एक दूसरे से वैसे वाली बातें कर रहे थे। धीरे धीरे मैं भाभी के करीब आने लगा और हम दोनों एक दूसरे के इतने करीब थे कि एक दूसरे की धड़कन महसूस कर सकते थे। हम दोनों एक दूसरे को अपने बाहों में लिए किस कर रहे थे, एक दूसरे के बदन की गर्मी का एहसास करा रहे थे। भाभी की जिस्म की खुशबू मदहोश करने वाली थी। उनकी अदाएं किसी को भी पागल कर सकती थी। भाभी को भी मज़ा आने लगा था और अब हम अपने आप पर काबू नहीं कर पा रहे थे। लगभग आधे घंटे तक हम एक दूसरे के पर प्यार लुटा रहे थे। अब मेरी और भाभी के बीच की दूरियां खत्म हो चुकी थी, लेकिन हम दोनों किसी को यह बातें जाहिर नहीं होने देते थे। उसके बाद हम दोनों को और भी बहुत मौके मिले और हम दोनों बार बार यही सब करते रहे। एक दिन मैंने भाभी को शादी के लिए प्रपोज किया, वह तुरंत इसके लिए राजी हो गईं। फिर मैं उन्हें अपने घर ले आया क्योंकि मेरे भी आगे पीछे कोई नहीं था। मैंने कुछ ही दिनों बाद भाभी से शादी कर ली और उनके बच्चों की जिम्मेदारी मैंने पूरी तरह से अपने ऊपर उठा ली थी। मैं मेरी पत्नी अब अपनी छोटी सी दुनिया में बहुत खुश हैं। भाभी को मैंने वह सब कुछ दिया जो भैया नहीं कभी नहीं दे पाए। अब वह भी बहुत खुश रहने लगी थी। मैं उन्हें किसी चीज़ की कोई कमी हो, नहीं होने देता था। एक दिन की बात है जब उनके पति अपनी गलती का पश्चाताप करते हुए घर लौटे। उस वक्त मैं घर पर नहीं था। वह मेरी पत्नी से माफ़ी माफ़ी मांगने लगे, गिड़गिड़ाने लगे कि प्लीज़ उन्हें माफ़ कर दो, लेकिन भाभी ने धक्के मारकर उन्हें घर से निकाल दिया और उन्हें चेतावनी दी कि ये मेरा परिवार है, आज के बाद यहाँ कदम रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब मैं घर लौटा तो उन्होंने बताया कि उनका पहला पति माफ़ी मांगने उनके पास आया था, लेकिन उन्होंने माफ़ नहीं किया। यह सुनकर मैं बहुत खुश हुआ। मैंने कुछ ही दिनों में अपनी पत्नी के तलाक के पेपर बनवाए और मेरी पत्नी हंसते हंसते उन कागजों पर साइन करते हुए अपने पहले पति के मुंह पर दे मारी और आज हम भी अपनी एक छोटी सी दुनिया में बहुत खुश हैं। दोस्तों, यह कहानी सिर्फ मनोरंजन के लिए बनाई गई है, इसका किसी भी वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है। दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.